हेलो दोस्तों, मैं हूं दानिश, स्वागत है आपका Digital Danish में। दोस्तों हमारा स्टोर रेडी है, लाइव हो चुका है, जैसी पिछली वीडियोस में मैंने आपको बताया और दिखाया करके सारी चीज़ें। आज बहुत इंपॉर्टेंट डे है क्योंकि आज हम फर्स्ट कैंपेन लॉन्च करेंगे और फर्स्ट कैंपेन हमारा कैसे होने वाला है, क्या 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 प्रोडक्ट हम टेस्ट करेंगे, क्या स्ट्रेटजी यूज़ करेंगे, ये सब डिस्कशन इस वीडियो में रहने वाला है। जैसा कि मैं आपको बार बार बोलता हूँ कि कोई भी वीडियो स्किप मत किया करो, क्योंकि ये ट्यूटोरियल्स होते हैं, इसमें कुछ भी अगर आप स्किप कर देते हो वही आपकी क्वेरी बन जाती है। तो वीडियो को बिना स्किप किया देखा करो। पहले मैं आपको बताऊंगा कौन सी स्ट्रेटजी हम यूज़ करेंगे, फिर उसको फॉलो करेंगे, एक कैंपेन बना के उसको रन करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों अगर आपसे बिल्कुल facebook marketing नहीं आती, बिल्कुल फेसबुक एड रन करना नहीं आता, कैसे फेसबुक पेज बनेगा, कैसे बिजनेस मैनेजर बनेगा, कैसे एड मैनेजर बनेगा, सारी चीज़ें कैसे काम करती हैं, कैसे हमें क्रिएट करनी है, बिल्कुल नहीं आती, तो मैंने आपके लिए कोर्स बना दिया है। इस कोर्स को आप यूज़ कर लो, बिल्कुल आपके लिए ही है कोर्स। ई कॉमर्स का ये कोर्स है, बहुत कम कॉस्ट के साथ मैंने इसको बनाया है, इसीलिए ताकि आप जैसे लोग जिनसे facebook marketing नहीं आती वो इसको यूज़ करके अपना ई कॉमर्स का बिजनेस या ड्रॉप शिपिंग का बिजनेस रन कर सकें। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके वहाँ से आप इसमें एनरोल कर सकते हो। चलिए दोस्तों, तो बात कर लेते हैं पहले फेसबुक एड स्ट्रेटजी की। जो हम कैंपेन बनाएंगे उसका ब्लूप्रिंट एक बार डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपकी समझ में आ जाए कि आगे वीडियो में कैसे हम कैंपेन बनाएंगे, क्या-क्या स्ट्रेटजी हम फॉलो करेंगे। तो मैं आपको यहाँ पर बता दूं, हम एक कैंपेन बनाएंगे और ये होगा हमारा A B O with the budget of nine hundred, नौ सौ रुपये का हम बजट लेके चल रहे हैं यहाँ पर। उसके बाद हम इसमें बनाएंगे थ्री एड सेट, ठीक है, तो वन टू थ्री, और ये तीनों होंगे तीन तीन सौ का हम बजट इसमें देंगे, तभी हमारे कैंपेन का बजट हो जाएगा नौ सौ रुपये, ठीक है। अब हम इसमें क्या यूज़ करेंगे, इसमें जो हम इंटरेस्ट यूज़ करेंगे, डिटेल टारगेटिंग हम जिसको बोल सकते हैं, कीवर्ड भी हम इसको बोल सकते हैं, वो तीन यूज़ करेंगे, तीन इंटरेस्ट, ठीक है। और ये तीनों में सेम हम रखेंगे। फर्स्ट टेस्टिंग कर रहे हैं इसलिए हम हर एड सेट में जो इंटरेस्ट है वो सेम रखेंगे। ये मैं आपको जब ऐड क्रिएट करेंगे तो हम मैं बताऊंगा कैसे आपको लेना है प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। और इसमें Facebook भी हमारी हेल्प करेगा, तो वो सारी चीज़ें मैं जब ऐड बनाऊंगा तो आपको दिखाऊंगा। उसके बाद आती है ऐड क्रिएटिव।
एड क्रिएटिव क्या होगा? तो इंडिया में हम मोस्टली कैरोजल पोस्ट यूज़ करेंगे। अगर हमारा लगता है प्रोडक्ट ऐसा है कि वो हम फोटो में उसको इमेजेस में एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं, तभी हम वीडियो लेंगे। तो हम यहाँ पर ले लेंगे कैरोजल पोस्ट या वीडियो, बट वीडियो हम इंडिया में थोड़ा अवॉइड करके चलते हैं क्योंकि कैरोजल में फाइव इमेजेस या लगभग फाइव इमेजेस से हमारा काम हो जाता है। तो हम यहाँ पर फाइव इमेजेस के साथ में कैरोजल पोस्ट बना लेंगे, ठीक है। तो ये एड स्ट्रेटजी हम फॉलो करेंगे। चलिए दोस्तों, तो अब बना लेते हैं कैंपेन, प्रैक्टिकल कर लेते हैं कैसे कैंपेन बनाना है। ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा। तो पहले रिफ्रेश कर लेते हैं और देख लेते हैं आज डेट क्या है। आज है ट्वेंटी नाइन दिसंबर और इवनिंग का टाइम है। सबसे पहले आएंगे एड मैनेजर पे और यहाँ पर हम क्रिएट का ग्रीन बटन है, इस पर क्लिक करेंगे और हमें ये कुछ हमारे कैंपेन के ऑब्जेक्टिव्स मिल जाएंगे। तो इसमें से हमें सिर्फ जो सेलेक्ट करना है दोस्तों, यहाँ पर आप ध्यान से सुन लो क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मिस्टेक करते हो आप लोग। तो यहाँ पर जो हमें सेलेक्ट करना है वो है सिर्फ कन्वर्जन। कन्वर्जन के अलावा हम कहीं पर क्लिक नहीं करते हैं, कोई भी ऑब्जेक्टिव सेलेक्ट नहीं करते हैं जब हम सेल लाना चाहते हैं। इसको कर देंगे कंटिन्यू। तो अपने कैंपेन का एक नेम सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं आज इसको आज की डेट में डाल देता हूँ, उसी से मुझे याद रहेगा। तो यहाँ 29 दिसंबर का मैंने कैंपेन ले लिया और मैं इसको ले रहा हूँ ABO। तो मैं CBO को ऑफ कर रखा है, कैंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन को मैंने इस बार ऑफ किया हुआ है, CBO लिया है। 900 का कैंपेन बनाएंगे कि जैसे मैंने आपको स्ट्रेटजी में बताया ब्लूप्रिंट में। तो इसको हम कर देंगे नेक्स्ट। अब हम आ चुके हैं एड सेट लेवल पे, तो यहाँ हम इसका नाम रख लेंगे एड सेट वन। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, तो यहाँ हम सिर्फ परचेज लेंगे, परचेज के अलावा हम कोई भी आ, मतलब कन्वर्जन इवेंट नहीं लेंगे। कन्वर्जन इवेंट हमने परचेज ले लिया, ये हमें अप्रॉक्स हमारा कन्वर्जन दिखा रहा है, बट हम इस पर नहीं जाएंगे। और इसका जो बजट है हमें 300 रखना है क्योंकि हम 900 को 3 एड सेट में डिवाइड करेंगे। डेट आप रात के 12 बजे कंटिन्यू कर सकते हो, बट मैं इमीडिएट इसको ऑन करना चाह रहा हूँ। उसके बाद हम आएंगे लोकेशन पे, तो आप अपने सप्लायर से बात करके ऐसी लोकेशन को यहाँ से एक्सक्लूड कर सकते हो जहाँ पर वो डिलीवरी नहीं करता है, क्योंकि बात को आपके सामने ये प्रॉब्लम आती है कि उस एरिया में या उस पिन कोड पे डिलीवरी अवेलेबल नहीं है। क्योंकि हम ग्लो रोड से काम कर रहे हैं तो ग्लो रोड के ऑलमोस्ट इंडिया में सारी जगह डिलीवरी है ही, तो हम इसमें कुछ भी एक्सक्लूड नहीं करेंगे। देन हम आते हैं एज पे, एज पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम ले लेंगे 45, क्योंकि इंडिया में ऑनलाइन बाइंग का जो सिस्टम है वो 45 एज तक के लोग ही कर पाते हैं, इन्वॉल्व रह पाते हैं। और ये प्रोडक्ट मेरा जो है वो मेंस से रिलेटेड है, तो मैं मेंस को सेलेक्ट कर लूँगा। तो जैसे मैंने आपको बताया कि मैं सिंपल तीन इंटरेस्ट लूँगा, तो इंटरेस्ट हम ले लेते हैं शूज़, ये एक शूज़ हैं, और इसके बाद मैं इसमें इंटरेस्ट ले लूँगा। सबसे अच्छा ऑप्शन है, अगर आपकी समझ में नहीं आ रहा कि आपका प्रोडक्ट क्या है, किस तरीके का इंटरेस्ट लेना चाहिए, तो आपको फेसबुक सजेशन में जाना चाहिए। यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आपका प्रोडक्ट किस तरीके का है। एक बार तो कीवर्ड डालना पड़ेगा, वो प्रोडक्ट का नाम डाल सकते हो आप, जो भी किस कैटेगरी में आप डील कर रहे हो। उसके बाद ये आपको सजेशन दे देगा। तो जैसे इसने मुझे सजेशन दिया है फुटवेयर का, तो मैं फुटवेयर पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ऑनलाइन शॉपिंग का, ये कांस्टेंट रखना है, ये इंटरेस्ट के साथ में कांस्टेंट रखना है, जैसे मैंने आपको बताया अभी। इंगेज शॉपर भी आपको लेना है, ठीक है। अब मैं ज़्यादा कुछ इंटरेस्ट नहीं लूँगा यहाँ पर, ये मेरे लिए काफ़ी हैं, तीन या चार, बस इतने ही मुझे लेने हैं। देन प्लेसमेंट ऑटोमेटिक रखेंगे क्योंकि बिल्कुल न्यू पिक्सल है दोस्तों ये, और अभी डेटा बिल्कुल भी कलेक्ट नहीं हुआ है, तो मैनुअल पे जाके हम वो रिस्क भी नहीं लेंगे, हम ऑटोमेटिक प्लेसमेंट रखेंगे। रिकमेंडेशन भी यही है फेसबुक की, और इसको हम कर देंगे नेक्स्ट। यहाँ हमारा पेज सेलेक्ट हो चुका है। अभी हमारे पास इंस्टाग्राम का पेज नहीं है, तो यूज़ सेलेक्ट पेज हम एज ए इंस्टाग्राम भी हम यूज़ कर लेंगे इसको। देन हम आएंगे ऐड क्रिएटिव पे, और यहाँ हम लेंगे कैरोजल। तो कैरोजल पे सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हमारे पास थ्री टेम्पलेट आ जाएंगे, हम तीन जगह इमेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं जल्दी से इस कैरोजल को बना देता हूँ। मैं आपको बता देता हूँ मैं क्या क्या करूँगा, क्योंकि मैं प्रोसेस नहीं बता रहा यहाँ पर कि कैसे करना है। यहाँ से मैं इमेज सेलेक्ट करूँगा, एक हेडलाइन डालूंगा, डिस्क्रिप्शन डालूंगा और प्रोडक्ट का यूआरएल, जो हमारी वेबसाइट का यूआरएल होगा ना प्रोडक्ट का, वो मैं यहाँ पर डालूंगा। तो दोस्तों मैंने ये एड सेट आपके लिए बना के रख दिया है और ये मैं आपको बता देता हूँ कैरोजल बनाया है। इसमें मैंने फोर इमेजेस डाली हैं, डिफरेंट डिफरेंट शूज़ की इमेजेस डाली हैं, मैं आपको ये बता देता हूँ, ठीक है। और ये कैरोजल एक रेडी है जिसमें मैंने फोर प्रोडक्ट्स का टेस्ट किया है। तो मैं एक बार अपनी स्ट्रेटजी दोबारा से रिपीट करता हूँ। एक कैंपेन है एबीओ पे, तीन एड सेट हैं, उसमें तीन तीन सौ रुपये के एड सेट हैं, उसमें चार हमने इंटरेस्ट यूज़ किए हैं और हर एड क्रिएटिव में हमने कैरोजल बनाया है और कैरोजल जो है उसमें फोर प्रोडक्ट्स हमने डाले हैं। तो मैं इसको पब्लिश कर देता हूँ और जल्दी से देख लेते हैं पब्लिश होने के बाद किस तरीके से हमारा ये कैंपेन बनके रेडी हुआ है। तो यहाँ पर आप साइड में देख भी सकते हो मैंने क्या टैगलाइन यूज़ किए हैं और किस तरीके का प्रोडक्ट प्रेजेंटेशन है। एक्चुअल जो प्रोडक्ट है वही लिया है, उसके अलावा कोई भी आ, मैंने इधर उधर से कोई इमेजेस नहीं डाली है। जो एक्चुअल प्रोडक्ट है हमें वही शो करना है। तो इसको यहाँ से हम डुप्लीकेट कर देंगे टू टाइम, क्योंकि हमें तीन एड सेट बनाने हैं सेम। इसके लिए हम यहाँ पर दो बार इसको डुप्लीकेट कर देंगे। इसका नाम रख लेंगे एड सेट टू पब्लिश और इसका नाम रख लेंगे एड सेट थ्री, इसको भी कर देंगे हम पब्लिश। चलिए अपने एड मैनेजर पर आ जाते हैं। तो ये हमारा कैंपेन आ चुका है इन रिव्यू, एक्टिव होते ही एड रन हो जाएगा। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये बिल्कुल नया एड मैनेजर है। यहाँ पर आप देख सकते हो लाइफ टाइम भी करूँगा तो अभी कोई कैंपेन नहीं है, कोई एक्टिविटी नहीं है, बिल्कुल नया पिक्सल है जो कि फर्स्ट टाइम यूज़ हो रहा है। फर्स्ट कैंपेन हमने बनाया है ट्वेंटी नाइन में, अंडर रिव्यू है। इसमें तीन एड सेट बनाए हैं, बिल्कुल सेम बनाए हैं। चार प्रोडक्ट हमने टेस्ट किए हैं। जो प्रोडक्ट भी अच्छा हमारा सेल होगा उसके साथ हम अपना मेन कैंपेन बना लेंगे।
तो ये स्ट्रेटजी टेस्टिंग की मैंने यूज़ की है इस कैंपेन में, इस चैलेंज में। चलिए अब 24 आवर के बाद देखेंगे हम इसका क्या हमें रिस्पॉन्स मिलेगा, क्या रिजल्ट मिलेगा। तो वो मैं आपको 24 घंटे के बाद में उसका रिव्यू दूंगा। कोई भी चेंजेस करूंगा इस दौरान वो मैं आपको अपडेट करता रहूंगा। दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो इसको शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।